हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे DC versus CHE Dream11 prediction के बारे में, यानी दिल्ली कैपिटल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में आपको मैच होता दिखने वाला है। दोस्तों ये आज के डबल हेडर का सेकंड मैच है, वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि नया वेन्यू है, विशाखापट्टनम वाइजैग में ये मैच होते आपको देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों दो यंग कैप्टन का मैच होने वाला है, ऋषभ पंत और ऋतुराज गायकवाड़। लेकिन भाई हमें अगर करना है बढ़िया तो हमें तो टेलीग्राम में आना है, जिसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यदि नए आए हो तो जल्दी से आ जाओ क्योंकि भाई पांच लाख लोग जुड़ चुके हैं हमारे टेलीग्राम में। आपका वेट हो रहा है, आप आ जाओ क्योंकि यहाँ पे मैं फाइनल अपडेट देता हूँ, सब कुछ बताता हूँ बल्लेबाजी क्रम के साथ। आज तो सेकंड मैच है, दोनों मैचेस का अपडेट आएगा। यहाँ पे आप देख रहे हो ऑडियोज, मेरे ऑडियोज मैसेजेस आते हैं ताकि आखिरी मिनट तक आप हर चीज डिटेल से समझ पाओ और बढ़िया कर पाओ, इसलिए जल्दी से आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाए दोस्तों। दोस्तों यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, आप यूट्यूब पे भी हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। हम वन मिलियन की रेस में हैं, वन मिलियन की तरफ हम जा रहे हैं और आपका सपोर्ट इस टाइम पे बहुत ही बढ़िया लगेगा मुझे, क्योंकि हम जल्दी से पहुंच पाएंगे वहां तक। तो जल्दी से मेरे को मेरी ड्रीम पे लेके जा सकते हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हो और ऑल नोटिफिकेशन कर सकते हो। इससे होगा ये मेरी सारी वीडियो नोटिफिकेशंस आपके तक आएंगी। ये आपको दिख रहा है सब्सक्राइब बटन, इस पर क्लिक करके ये जो घंटी दिख रही है ये प्रेस करनी है, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना है। अब दोस्तों आज का जो मैच है, आप थोड़ा सा स्टेडियम का लुक ले सकते हो, वाइजैग में खेला जाएगा। यहाँ की विकेट बेहतरीन है, सबके लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे है, लेकिन सबसे ज्यादा यहाँ पे बल्लेबाज एंजॉय करते हैं और अब तो फ्रेश विकेट है तो बल्लेबाजों को और एंजॉय करना चाहिए। वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है। लेकिन एक दो मैचेस में यहाँ पे स्पिन अच्छा खासा हुआ है, जहाँ पे जडेजा ने स्पिन से विकेटें भी ली हैं, लेकिन मैं फिर भी कहूंगा बल्लेबाजों का सबसे ज्यादा एज मुझे यहाँ पे दिख रहा है। अब दिल्ली की बैटिंग तो उतनी बढ़िया नहीं दिख रही, लेकिन चेन्नई की बल्लेबाजी काफी अच्छी दिख रही है। अगर दिल्ली की पहले बल्लेबाजी आती है तो ऐसा भी हो सकता है थोड़ा सा मैच में रन कम बने, बट अगर वार्नर मार्श जैसे प्लेयर चल जाए तो ऋषभ पंत अपनी फॉर्म दिखा दे, जो कमबैक उनकी हुई है वो अच्छे से करके दिखाए, तो हाई स्कोर दिल्ली भी कर सकती है। वैसे ज्यादा चांसेस ये है कि चेन्नई मैच में बाजी मारे। अभी तक होम टीम्स का ज्यादा सक्सेसफुल यहाँ पे रहा है। ये मैच भले ही दिल्ली में नहीं है, बट ये दिल्ली का होम ग्राउंड मान के मैच करवाया जा रहा है वाइजैग का, ठीक है, उनको अलॉट हुआ है ये मैच एज होम ग्राउंड। अब दोस्तों अब यहाँ जो दो मैचेस हुए हैं पिछले कुछ टाइम में इंटरनेशनल, क्योंकि आईपीएल तो यहाँ चार साल पहले हुआ था मेरे भाई, है ना, तो चार साल पहले का मैच देखने का फायदा नहीं है, पूरी नेचर चेंज हो जाती है। जो दो मोस्ट रिसेंट मैच है, दो हज़ार तेईस में टी ट्वेंटी हुआ, दो हज़ार बाईस में हाई स्कोरिंग, यहाँ दो सौ आठ ऑस्ट्रेलिया ने किया, इंडिया ने चेस मार दिया, विकेटें गई मैच में ग्यारह, लेकिन तीन फास्ट, चार स्पिन, चार रनआउट, तो स्पिन को थोड़ी सी विकेटें गई यहाँ पे। यहाँ पंद्रह में आठ फास्ट, छह स्पिन, एक रनआउट, जैसे बताया टर्न जरूर हुआ ग्राउंड पे, इंडिया ने एक सौ उन्यासी रन करके साउथ अफ्रीका को एक सौ इकतीस पे रोक डाला। विकेट थोड़ी ऐसी एक्सपेक्टेड है, अच्छे रन वाली, देख के चलिएगा, बाकी ऑफिशियल अपडेट देखेंगे। पहला मैच है इस ग्राउंड पे, छब्बीस में ग्यारह फास्ट, दस स्पिन, पांच रनआउट हुई हैं। इस आईपीएल का पहला मैच यहाँ पे इनफैक्ट चार साल पहले आईपीएल में हुआ था, तो ऑफिशियल वर्डिक्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी जो आपको मैंने बताया वैसा ही कुछ रहता है, यहाँ पे टर्न हल्की बहुत रहती है, बट क्योंकि फ्रेश है पहला एडवांटेज बल्लेबाज को मिलेगा।
अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज आपको बता दूं, रिकी भुई लोकली यहीं पे क्रिकेट खेलते हैं, यहीं पे पले बड़े हैं, काफी क्रिकेट यहाँ पे खेली है। अगर फिर से दिल्ली इनको नंबर तीन पे उतारती है तो मे बी वो यहाँ पे अच्छे कर सकते हैं एज डिफरेंशियल, क्योंकि रिकी भुई के यहाँ पे एक नहीं बल्कि दो हाफ सेंचुरी है और 203 रन है सात इनिंग्स में, ठीक है। और वो यहीं के पले बड़े हैं, यहाँ अच्छा काम कर सकते हैं, तैंतीस की एवरेज है। विशाखापट्टनम में आपको रिकी भुई का बता दिया रिकॉर्ड, लेकिन बाकियों का देखते हैं अब। वार्नर पांच मैच 199, लगभग 40 का एवरेज है, 39.8 का टू बी प्रिसाइज, एक हाफ सेंचुरी है। रहाणे की एक हाफ सेंचुरी है, 48.3 का एवरेज है, पांच मैच 145 रन, यानी यहाँ पे तीन ही बार आउट हुए हैं पांच इनिंग्स में। एम एस धोनी का 46 का एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी है। एम एस धोनी की एक नॉक यहाँ पे याद आ रही है, पाकिस्तान के सामने 145 या 140 कुछ ऐसा स्कोर बनाया था ना इधर, जब एम एस धोनी एकदम यंग थे, मेरे हिसाब से इसी स्टेडियम में बनाया था, if I am right. Rishabh Pant छह मैच 123, वो मैच वनडे था इसलिए हेड टू हेड में ये मत सोचना यहाँ तो 140 लिखा नहीं, ये टी ट्वेंटी की बात हो रही है, वो वनडे इंटरनेशनल था। ऋषभ पंत छह मैच 123 रन 20 का एवरेज है। पृथ्वी शॉ दो मैच इकसठ, एक हाफ सेंचुरी है, तीस दशमलव पांच का एवरेज। गायकवाड़ दो मैच सत्तावन, एक हाफ सेंचुरी है। देन जडेजा का एक ही इनिंग्स आया उस पर 48 मारे, लेकिन जडेजा की विकेटें देखना इस ग्राउंड पे, तीन मैच में आठ विकेटें हैं, अक्सर छह मैच में चार है। मुस्तफिजुर दो मैच तीन, ईशान दो मैच तीन, खलील अहमद एक मैच दो, दीपक चाहर तीन मैच दो, प्रवीण दुबे तीन मैच में दो विकेट है। चलो ठीक है, वेन्यू स्टैट हमने सब देख लिए पीयूष भाई। अब हेड टू हेड का बता दो भाई, उनतीस मैच हुए हैं हेड टू हेड में, जिसमें से दस जीती है दिल्ली, उन्नीस जीती है चेन्नई। और पिछले साल के अगर आप दोनों ही मैच देखो तो चेन्नई ने बहुत आराम से डिफेंड किया था स्कोर, पहले बल्लेबाजी करके दिल्ली को रोक डाला। गायकवाड़ जी 79 रन मारे थे इस मैच में, जडेजा के 20 नॉट आउट और वन विकेट थे। आई थिंक इस मैच में हमारे गायकवाड़ वाइस कैप्टन थे। दीपक चाहर तीन विकेट, तीक्षणा दो विकेट, पथिराना दो विकेट। अच्छा ठीक है, तो दीपक चाहर और पथिराना हिट हुए थे। डेविड वार्नर 86, एनरिक नॉटिया एक विकेट, खलील अहमद एक विकेट। अच्छा ठीक है पीयूष भाई। शिवम दुबे ये वाले मैच में 25, गायकवाड़ 24, जडेजा 21 रन एक विकेट, पथिराना तीन विकेट, दीपक चाहर दो विकेट। कुछ कॉमन देखने को मिला, पथिराना तीन विकेट, यहां दो विकेट, दीपक चाहर दो विकेट, यहां तीन विकेट, ऐसी कहानी गई थी। मिचेल मार्श पांच रन और तीन विकेट, हमारे कैप्टन थे इस मैच में, ये वाले में। कहानी ऐसी है लास्ट मैच में, लेकिन मार्श को ओवर ही नहीं दिया। अब हम क्या सोच के कैप्टन करें। 21 रन और दो विकेट अक्सर, 12 रन और एक विकेट ललित यादव, कुलदीप एक विकेट, खलील अहमद एक विकेट। ये रही है कहानी चेन्नई दिल्ली की मैचेस में। तो ये हमने पिछले दोनों हेड टू हेड देख लिए, 29 में 19 मैच चेन्नई जीती देख लिया, 10 मैच दिल्ली जीती है, लेकिन 29 मैच का ओवरऑल स्कोर अब आप दोस्तों अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो। 29 में से 28 मैच एम एस धोनी ने खेले हैं, तीन हाफ सेंचुरी है, 34 की एवरेज से। ऑब्वियस सी बात है हेड टू हेड में धोनी इतने मैचेस खेले हैं कि हाई एंड पे ही रहेंगे। हालांकि आजकल बल्लेबाजी कर ही नहीं रहे धोनी। ऋषभ पंत को ही विकेट कीपिंग सेक्शन में बेहतर रहेगा अगर हम ले, क्योंकि उनकी बल्लेबाजी प्रॉपर आ रही है। 46 की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी है। पृथ्वी शॉ की 25 की एवरेज है, तीन हाफ सेंचुरी है। हेड टू हेड में चेन्नई के सामने ठीक रिकॉर्ड है। वार्नर साहब की चेन्नई के सामने लोएस्ट एवरेज है in terms of the first eight IPL team, जिसमें गुजरात लखनऊ को ज्यादा मैचेस ही नहीं है इनके दिल्ली के सामने, तो मैं ज्यादा कंपेयर नहीं कर रहा।
बट भाई इनके सामने थोड़ी दिक्कत आई है। बट मजे की बात यह है जो इनकी बेस्ट नॉक आई है डेविड वार्नर की चेन्नई के सामने, ठीक है, जब दिल्ली से खेल रहे थे वो लास्ट ईयर ही आई है, ठीक है, देख के चलना। जिस मैच में आपको याद होगा इन्होंने साइन भी किया था जडेजा वाला, जब जडेजा थ्रो कर रहे थे, है ना, दो हाफ सेंचुरी है, दोपहर का मैच था वो। गायकवाड़ चौंतीस की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी, बाकी सबका रिकॉर्ड देख लो। एवरेज तो जडेजा की अच्छी है, बाकी हाफ सेंचुरी सेंचुरी किसी की नहीं है। दुबे साहब की भी छब्बीस की एवरेज मिलेगी, ठीक है। दो मैच में तीस रन मार्श के हैं। जडेजा साहब 21 में 17 विकेट है, बल्ले से आपको देखने को मिल गया दो सौ उनतीस रन, इकतीस एवरेज और 17 विकेट है। देखो नॉट आउट कई बार गए हैं इसलिए एवरेज ज्यादा है। दीपक चाहर 11 में 13 विकेट और पिछले साल अच्छे, पिछले दो हेड टू हेड में दो में पांच विकेट है। नोटिया छह में दस, अक्षर दस में सात, आठ में छह, शार्दुल पथिराना दो में पांच। ये लास्ट ईयर अच्छा किए थे इस टीम के आगे। मार्च दो में चार, खलील तीन में चार, मोइन अली छह में चार, तीक्षणा तीन में तीन, ईशान तीन में दो, तुषार देशपांडे तीन में दो, कुलदीप तीन में एक। चलो हेड टू हेड भी सारा देख लिया, वेन्यू भी देख लिया, मजा आ गया। पीयूष भाई अब क्या दिखाओगे एक बार, क्योंकि दिल्ली की टीम दो मैच हार के आ रही है, सबके रिसेंट फॉर्म देख लो। एक प्लेयर इनमें स्वास्तिक चिकारा है, इंटरेस्टिंग प्लेयर, जब भी इनको टीम मौका दे। बाकी आप सबका रिकॉर्ड देख सकते हो। पृथ्वी शॉ की भी आप फॉर्म देख लो अगर, तो वैसे तो पृथ्वी शॉ की फॉर्म में एक फिफ्टी है, ज़्यादा खास नहीं है, बट हम सब देखना चाहते हैं उनको। बाकी सारे आप यहाँ पे स्टैट्स देख सकते हो रिसेंट फॉर्म। बॉलर्स की अब आप देख रहे हो, इसमें एक रसिक सलाम है जम्मू के पेसर, जो पिछले head to head to head नहीं कहना चाहिए, पिछले रिसेंट मैच में अपने छह विकेट लेके आए हैं। सबके स्टैट आप देख सकते हो। ईशांत शर्मा की फिटनेस पे डाउट चल रहा है, but I think he is now available, but I don't think अभी उनको टीम मौका देगी। बाकी सुमित कुमार को अगर आप बैटिंग भी नहीं करा रहे, बॉलिंग भी नहीं करा रहे, तो करवा क्या चाह रहे हो, मुझे समझ नहीं आया दिल्ली से। बाकी प्लेयर अच्छे ऑलराउंडर है वो, ठीक है। वार्नर मार्श की ओपनिंग जोड़ी, रिकी भुई होम प्लेयर, वन डाउन पे Rishabh Pant, Stubbs, Stubbs last match अच्छा खेले थे, अभिषेक पोरेल, अक्षर पटेल, सुमित कुमार, कुलदीप नोटिया, मुकेश, खलील। लास्ट मैच में इन्होंने पांच ही बॉलर यूज किए, सबको चार चार ओवर दिए, खलील, मुकेश, नोटिया, कुलदीप और अक्षर को। नाउ विद द बैट देखते हैं टीम ने कैसा किया था लास्ट मैच में। देखो वैसे तो ये दो मैच के दो हार के आई है, ठीक है, टोटल दो के दो हार के आई है। टीम वीक भी है ऑन पेपर, काफी डिपेंडेंसी ओपनर्स पे है। पहले मैच में वार्नर उनतीस, दूसरे में उनतालीस, मिचेल मार्श पहले में बीस, दूसरे में तेईस। ये एक्स फैक्टर प्लेयर है, अगर जीतना है दिल्ली को तो इन्हीं को काम करना पड़ेगा, ठीक है। रिकी भुई तीन और जीरो, होम प्लेयर है, लेकिन होम प्लेयर। अठारह और अट्ठाईस ऋषभ पंत, ट्रिस्टन स्टब्स पांच, दूसरा मैच बहुत बढ़िया खेले थे, फोर्टी फोर नॉट आउट थे, एग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं और इनका फॉर्म इस साल सनराइजर्स ईस्टर्न केप के लिए खेलते हुए भी अच्छा था। अभिषेक पोरेल थर्टी टू नॉट आउट और नौ, इक्कीस और पंद्रह नबाद अक्षर पटेल। बाकी सबके स्टैट्स आप देख सकते हो। दो रन ही आए हैं सुमित के, कुलदीप का एक रन आया, ज्यादा देखने वाला नहीं है। बॉलिंग पे चलते हैं। पहले मैच में मार्च को पूरे चार ओवर मिले थे, दूसरे मैच में जीरो। एक्चुअली पहले मैच में ये मुकेश कुमार को एज इंपैक्ट बॉलर लेके नहीं आ पाए। दूसरी बात, क्यों नहीं लेके आ पाए थे, इनको अभिषेक पोरेल की बल्लेबाजी की जरूरत पड़ गई थी। दूसरी बात, वहां पे ईशांत इंजर्ड हो गए थे, इसलिए इनके ओवर आए थे मार्श के। वरना लास्ट मैच को देखते हुए कुलदीप चार, खलील चार, अक्षर चार, एनरिक नोटिया चार, मुकेश चार, इन्होंने चार चार ओवर किए थे। सबको कुछ ना कुछ हेल्प भी हुई थी। कुलदीप को एक विकेट मिला था, खलील ने अच्छी बॉलिंग करी थी, नोटिया और मुकेश को भी एक एक विकेट मिले थे। मुकेश ने चार ओवर में लगभग पचास रन दिए थे, बट डेथ में भी आते हैं, ठीक है। इन्होंने आई थिंक यशस्वी जायसवाल को बोल्ड मारा था। एनरिक नोटिया चार ओवर अड़तालीस पे पांचवा, ग्यारहवा, अठारहवा, बीसवां, मतलब डेथ में भी आ सकते हैं। देन दोस्तों अक्षर पटेल आठ ओवर छियालीस पे एक, सातवां, नौवां, बारहवां और चौदहवां ओवर किया था। बहुत इकोनॉमिकल बॉलिंग करी है। अगर आप इकोनॉमी देखो सबसे बेस्ट इनकी रही है, यानी कि ज्यादा रन लीक नहीं किए। खलील अहमद दो मैच में तीन wicket, first, third, sixth, fifteenth. भाई पहले मैच में भी दो विकेट थे, दूसरे में एक। कुलदीप के भी पहले मैच में दो विकेट थे, दूसरे में एक, आठवां, दसवां, तेरहवां, सत्रहवां ओवर। तो ये दोनों कुलदीप और खलील के के इनके बेस्ट रहे हैं विकेट टेकर। अब किसी की पिटाई हो जाए, सामने कोई आसान ऑपोजिशन तो है नहीं, वहां पे शिवम दुबे हैं। वैसे तो कुलदीप को मैं बैक करूंगा, अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, बट शिवम दुबे जी मारने पे आए और अगर अक्षर को टीम रोकना चाहे तो मिचेल मार्श आपके विकल्प हैं बॉलिंग के, और साथ में मिस्टर सुमित, ठीक है। ये आप पास ऑप्शंस हो सकती है। ईशांत अगर फिट हैं, टीम लाना चाहे तो ला सकती है, बट मुझे अभी लग नहीं रहा ऐसा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक बार बेंच देख लो, बेंच पे भी ज्यादा कुछ देखने वाला नहीं है। शायद वो पहला मैच खेले थे, तैंतीस रन किए थे, दूसरा मैच खेले नहीं, ठीक है। फुल स्टैट्स इन्फो जिसका आपको देखना है आप गौर करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। जिसका भी देखना है, मैचेस, इनिंग्स, रन्स, एवरेज, कितने सेंचुरी, हाफ सेंचुरी या कितने विकेटें हैं, जिसका आपको देखना है आप देख लो, सबका लिखा हुआ है। ऐसे ही बॉलर में मैंने मैचेस लिखे हैं, रन्स और विकेट्स। अब ये भी आपने देख लिया। लास्ट ईयर के स्टैट देख लेते हैं। वार्नर ही इनके टॉप स्कोरर थे, अक्षर इनके बल्ले से second highest scorer, then Mitchell Marsh, यही तीन इनके सबसे की हैं, क्योंकि लास्ट ईयर विकेट टेकिंग में टॉप मिचेल मार्श थे और सेकंड हाईएस्ट अक्षर। तो अक्षर मार्श की जोड़ी ग्रैंड लीग में अगर आप किसी भी देखो, क्योंकि ये मैच की ग्रैंड लीग वीडियो नहीं आई सिंपली अलग, आपको समझना होगा दिल्ली के फेवर में अगर जा रहे हो, वार्नर और अक्षर और मिचेल मार्श, ये तीन खिलाड़ी हैं, स्पेशली मिचेल और अक्षर का कॉम्बिनेशन बना लेना। वैसे चेन्नई के थोड़े से ज़्यादा चांस है, मैक्सिमम लोग चेन्नई के फेवर में ही आएंगे, ठीक है। अब चलिए एक चीज मैं आपको बढ़िया बताता हूं। तो यार My11Circle आपने अभी भी डाउनलोड नहीं करी, और यहां पर तो भाई हर कोई खेल रहा है, क्योंकि एक्स्ट्रा कैश तो ट्वेंटी परसेंट मिल ही रहा है। जैसे ही आप फर्स्ट अमाउंट डालते हो आपको बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, जो आपको CEF20 कोड डालना है ताकि आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिल जाए। deposit करते समय ये कोड डाले, बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश लेके जाए। बोनस तो भाई सबको मिलता है डाउनलोड करते ही, वो आपको भी मिलेगा। और जो अच्छी चीज है भाई, जब स्टार्ट ही सोचो एक करोड़ से हो रही है तो आगे की बात होने वाली है। अगर आप देखोगे यहाँ फर्स्ट करोड़ ही प्राइस था, पहले दिन ही यहाँ टेन टेन एसयूवीज मिल रही थी। अब देखते हैं धीरे धीरे मैचेस में प्राइजेस बढ़ भी रहे हैं। संडे के दो मैचेस हैं, देखते हैं आज क्या प्राइस रहता है। जाइए ऐप पे चेक करिए क्या प्राइस है और कमेंट करके बताइए आप क्या कोशिश करने वाले हैं इस मैच में।
मैं दोस्तों अब बढ़ना चाहूंगा आगे की तरफ, अगली टीम के ऊपर बात करेंगे, लेकिन पहले आपने My11Circle का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है, टॉप के कमेंट में है, वहां से डाउनलोड करके साइन अप करके फायदा उठा लेना है। तो दोस्तों अब आप देख रहे हो चेन्नई सुपर किंग्स के प्लेयर्स की फॉर्म। चेन्नई वो टीम है जो ज्यादा चेंजेस नहीं करती। लास्ट मैच में पथिराना है, लेकिन पथिराना को डायरेक्टली तीक्षणा की जगह टीम में जगह मिली है। मेरे को लगता नहीं इस मैच में कोई खास चेंज होगा। ये बॉलिंग से आप फॉर्म देख सकते हो। फॉर्म में तो तुषार देशपांडे में भी आए, लास्ट मैच में विकेट भी छाए, और फॉर्म में ही पथिराना भी आए हैं। मुस्तफिजुर की भी डिसेंट फॉर्म है। एंड इनका चेन्नई का सरफेस तो बहुत जचता है मुस्तफिजुर को, विशाखापट्टनम का थोड़ा टेस्ट ले सकता है, लेकिन सामने दिल्ली की बल्लेबाजी उतनी टेस्ट लेने वाली है नहीं फिनिशिंग पे, तो स्टम्प्स पे गेम काफी आएगी। अदरवाइज मेरे को तो बढ़िया टीम दिख रही है Chennai, has done well. Sameer Rizvi की हमने बात करी थी, जो बंदा आते ही राशिद को छक्का लगा दे, जो बंदा क्या खेला भाई समीर रिजवी, वो छोटे से नॉक ने सबको खुशी दी, ठीक है। देन यहाँ पे आर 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 तो इनका देखने को मिलता ही है, Ruturaj Gaikwad, Rachin Ravindra, Rahane, then Daryl Mitchell है, शिवम दुबे है, जरूरत पड़ने पे शिवम दुबे पहले भी आ सकते हैं, रविंद्र जडेजा हैं, समीर रिजवी, एम एस धोनी, दीपक चाहर, तुषार देशपांडे, मुस्तफिजुर रहमान, पथिराना। वीकलिंग ज्यादा दिख नहीं रहे, दिल्ली के ही फॉर्मर प्लेयर रह चुके हैं तुषार देशपांडे। और सच बताऊं अगर वीकलिंग है तो तुषार देशपांडे ही आप मानोगे, बट वो इनके लास्ट ईयर के हाईएस्ट विकेट टेकर हैं। पथिराना के आगे लोग कहते हैं कि मारना मुश्किल हो रहा है, रहमान को अच्छा खासा डेथ बॉलर माना जाता है, दीपक चाहर स्टार्ट में स्विंग करते हैं, तो वीक लिंक तुषार देशपांडे के चक्कर में मारने जाते हैं सब और विकेट ले जाते हैं तुषार देशपांडे, और उड़ उड़ के रहाणे इनकी बॉल पे कैच कर रहे थे तो तुषार देशपांडे विकेट ले जाते हैं। तो ये भी कहानी है। बीच में जडेजा इनके फिफ्थ बॉलर हैं, मिचेल को दो ओवर मिल गए, इस विकेट पे मिचेल के ओवर डालने के कम चांस है, रविंद्रन भी लेफ्ट आर्म स्पिनर है, ठीक है। अब दो में से दो मैच जीत के आई है भाई चेन्नई की टीम। भाई गायकवाड़ की फोटो तो लगा दी ना स्टार्ट में, एक जगह तो धोनी की बनती है, है ना, चेन्नई है, धोनी की तो फोटो बनती ही है। अब यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ पंद्रह और छियालीस रन, ठीक है, पंद्रह और छियालीस रन ठीक खेले हैं। सच कहूं तो मुझे लास्ट ईयर जितने बढ़िया नहीं लगे, लेकिन कैप्टनसी का प्रेशर ले रहे हैं शायद थोड़ा, और थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी से खेल रहे हैं। लास्ट ईयर ये तेज खेलते थे कॉनवे आराम से। रविंद्रन सैंतीस और छियालीस, दोनों मैच अच्छा स्टार्ट। पिछले मैच में बहुत अनलकी स्टंप हुए थे, हमारे कैप्टन थे लेकिन 46 मार के गए थे। रहाणे सत्ताईस और बारह, डेरियल मिचेल बाईस और चौबीस नॉट आउट, देन चौंतीस नॉट आउट और इक्यावन शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा पच्चीस नबाद और सात। पिछले मैच में समीर रिजवी आए, दो छक्के लगाए चौदह, जिनको हम देखना चाहते हैं इसी मुस्कुराहट के साथ बल्ला पकड़े देख, बट वो हमें अभी धोनी की बल्लेबाजी नहीं देखने को मिली। बाकी दीपक चाहर भी मारने को मार लेते हैं, तुषार देशपांडे हैं, मुस्तफिजुर रहमान बॉलिंग के टाइम पे आपको देखने को मिलते हैं मथीश पथिराना, ठीक है, बॉलिंग के टाइम पे इंपैक्ट बॉलर आ जाते हैं मतीश पथिराना, पूरे चार ओवर फेंकेंगे। थोड़े अनलकी थे, कैच भी छूटा था, मैंने टीम में रखा था एज इंपैक्ट प्लेयर भी, क्योंकि भाई ये डेथ बॉलर है, जो बंदा अठारहवां बीसवां ओवर डालता है मैं नहीं छोड़ता, और बीसवें ओवर में इनको विकेट नहीं मिली, ठीक है, एक विकेट वैसे इन्होंने निकाली थी। मिचेल को दो ओवर मिले थे, धोनी ने इनकी बॉल पे बेहतरीन कैच पकड़ा था, एक विकेट इनको मिल गई थी। जडेजा साहब ने यहाँ पे ओवर डाले थे, मैं एक बार ना यहाँ पे पेन चेंज करता हूँ ताकि आपको आराम से दिखे। तो यहाँ पर जडेजा साहब को पिछले मैच में दो ही ओवर मिले, वैसे ये पूरे डालते हैं। इनसे इस मैच में मैं तीन से चार ओवर की उम्मीद करूंगा। तीक्षणा खेले नहीं दूसरा मैच, डेरियल मिचेल ने दो डाले, इसमें मैं उम्मीद नहीं कर रहा। चार से चार की उम्मीद कर रहा हूं, मुस्तफिजुर से चार की कर रहा हूं। देन दोस्तों तुषार देशपांडे से भी तीन से चार की कर रहा हूं। अगर जरूरत पड़े इनकी कोई थोड़ी सी भी पिटाई हो जाए तो टीम सामने के बॉलर रचिन रविंद्रन को लेके आ सकती है, अदरवाइज डेरियल मिचेल का विकल्प है। बाकी मैं ज़्यादा इसमें सोच विचार नहीं कर रहा, मेन दिग्गज गेंदबाज इनके हैं। डेथ में आपको आते दिख गए थे पिछले मैच में मुस्तफिजुर और पथिराना, दोनों सत्रह से बीस में आपको करते दिखेंगे। दीपक चाहर और तुषार देशपांडे आपको मिडल करेंगे, मतलब स्टार्ट करेंगे दीपक, मिडल में थोड़ा तुषार देशपांडे और स्पिनर से जडेजा पावर प्ले के बाद। तो ये इनकी कहानी है। कौन ने कौन सा ओवर लास्ट मैच में डाला था, ओवर मिडल रन विकेट तो लिखे ही है, जैसे आपको मैच टाइम देखने को मिलता है। लास्ट मैच ओवर स्पेशली बताता हूँ ताकि आपको डेथ बॉलर फ्रंट में कौन बॉलिंग कर रहा है, जैसे दीपक चाहर, कौन मिडल में आ रहा है पता रहे, फेस बॉलर्स, ठीक है। ये ग्रैंड लीग में बहुत काम करते हैं। फुल जो अब आपको स्टैट्स इन्फो है दिखा रहा हूँ ताकि आपको किसी का भी टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देखना है, कंपैरिजन करना है, पता है क्या, इसमें आप कंपेयर कर सकते हो, आप दो बैटर में कंफ्यूज हो तो, ठीक है, सबका आप कंपेयर कर लो। टी ट्वेंटी रिकॉर्ड फुल है, ये बॉलिंग है, कितने मैच खेले बॉलिंग में, ठीक है, कितनी विकेटें निकाली लास्ट में लिखा है, बीच में रन लिखे हैं, जैसे कुछ बॉलर है जैसे शार्दुल और दीपक चाहर, ये बल्ले से रन भी लगा लेते हैं, तो मैंने लिखना जरूरी समझा रन भी। लास्ट ईयर इनके टॉप विकेट टेकर रहे थे तुषार देशपांडे, सोलह में इक्कीस विकेटें थी। जडेजा को भी विकेट अच्छी मिली थी, सोलह में बीस विकेट जडेजा को मिल गई थी। पथिराना बारह में उन्नीस, चाहर दस में तेरह, तीक्षणा तेरह में ग्यारह। देखोगे तो टीम ने एक्चुअली विकेटें निकाली ही बहुत थी। शार्दुल लास्ट टाइम कोलकाता में थे, अब इस बार इनके पास आ गए हैं। Run wise Gaikwad top scorer थे, वैसे तो कॉनवे भी थे, बट कॉनवे अभी मैंने नाम नहीं लिखा क्योंकि अभी हाफ सीजन अवेलेबल नहीं है। दुबे चार सौ अठारह, अड़तीस की एवरेज से लास्ट ईयर तीन हाफ सेंचुरी थी, इस साल ऑलरेडी दोनों मैच में अच्छा खेल चुके हैं, एक हाफ सेंचुरी भी पेल चुके हैं। टोटल सबका आप स्टैट्स देख चुके हो। रहाणे लास्ट ईयर बढ़िया खेले थे, बत्तीस की एवरेज थी और दो हाफ सेंचुरीज भी थी। तो भाई टीम बढ़िया मजेदार है और देखते हैं इस बार हमें क्या धोनी के कुछ चौके छक्के देखने को मिलेंगे, क्या लगता है कमेंट करके बता दो, देखना चाहते हो या नहीं देखना चाहते, क्योंकि मुझे पता है आप चाहते हो, बट मजा आता है पूछ के धोनी की बात करके। अब भाई डेविड वार्नर किसके सामने आउट हुआ, देखो मैचअप्स बहुत है, बट इनको तीक्षणा ने तीन बार आउट किया है ऑफ स्पिनर, बट अब तीक्षणा खेलेंगे नहीं तो दीपक चाहर ने दो बार किया है, पथिराना ने एक बार किया है, रहमान ने वनडे में, जडेजा ने वनडे में, बट तीक्षणा का बड़ा मैचअप था off spinner versus lefty. Mitchell Marsh Jadeja पे बहुत स्लो खेले हैं, इक्कीस में सोलह रन और आउट भी हुए हैं, और ये लेफ्ट आर्म स्पिन पे फंसते भी हैं। मुस्तफिजुर रहमान के आगे ज्यादा ही स्लो है, अट्ठाईस गेंद दस रन एक विकेट, भाई कुछ ज्यादा ही स्लो हो गया ना। लेफ्ट आर्म स्पिन और लेफ्ट आर्म फास्ट मुस्तफिजुर की, लेफ्ट आर्म स्पिन जडेजा की थोड़ी दिक्कत खाई है। बाकी दीपक चाहर के आगे तीन गेंद पांच रन है। ऋषभ पंत के आगे आ, मतलब दीपक भी स्टार्ट में ओवर करते हैं तो मैचअप हो सकता है, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्या पता पहली बार आउट कर दें, बट और वैसे भी स्टार्ट में आउट हो ही रहे हैं मिचेल मार्श एक स्पेल में ही।
ऋषभ पंत दो बार जडेजा के आगे आउट हुए हैं, मुस्तफिजुर के आगे एक बार हुए हैं, दीपक चाहर के आगे एक बार हुए हैं, ठीक है, मिचेल के आगे वनडे में। अब हम बात करते हैं क्रिश्चियन स्टब्स की, जिनको दीपक चाहर ने चार गेंद में केवल दो रन करने दिए और दो बार आउट कर दिया, बड़ा मैचअप। पथिराना ने भी एक बार आउट किया है, ठीक है। हालांकि ये फिनिशिंग करने आएंगे स्टब्स, लेकिन दीपक चाहर का फिर भी इंपॉर्टेंट है भाई, दो बार आउट किया है। पथिराना के आगे भी दस गेंद में पांच ही रन है स्टब्स के और एक बार आउट हुए हैं। अक्षर पटेल प्यारे हैं भाई, ज्यादा दिक्कत नहीं करते, एक एक बार आउट हुए हैं, एक बार पथिराना, एक बार दीपक चाहर, एक बार शार्दुल, तीक्षणा पे वनडे में, मुस्तफिजुर पे दो बार वनडे में, ठीक है। जडेजा को बढ़िया खेले हैं बीइंग लेफ्ट हैंडर, बयालीस में पचहत्तर रन। और इनकी टीम में ईशान पोरेल भी हैं लेफ्टी, वार्नर भी हैं लेफ्टी, तो लेफ्टीज हैं इनकी टीम में। शाई होप देखोगे भाई, और ऋषभ पंत को कैसे भूल सकते हैं, वो भी लेफ्टी। शाई होप दीपक चाहर के आगे आउट हुए हैं वनडे में, जडेजा, ठाकुर, रहमान के आगे दो बार वनडे में और तीक्षणा के आगे एक बार। बट शाई होप के खेलने के चांस कम है। मुस्कुराहट आज भी है, बस थोड़ा मौका दे दो, कह रहे हैं पृथ्वी शॉ, शो दिखा दूंगा। वो शो तो दिखा दे, लेकिन दीपक चाहर दिखाने दे तो ना। छह बार दीपक चाहर ने आउट किया इनको। तुषार देशपांडे ने तीन गेंद डाली, उसी पे आउट कर डाला, रन नहीं करने दिया। जडेजा के आगे एक बार आउट है, भले ही उनको रन मारे हैं। शार्दुल के आगे टोटली नॉर्मल है, ठीक है। सो मतलब रन ही लगाए हैं उल्टा, सोलह में बयालीस। तो सारे मैचअप हमने देख लिए भाई दिल्ली की टीम के। अब हम एक बार चेन्नई के भी फटाफट से गौर कर लेते हैं। ऋतुराज गायकवाड़, एनरिक नोटिया पे दो बार आउट हुए। बेस्ट चांस इनका यही है कि एनरिक नोटिया ही इनकी विकेट लें, अदरवाइज मुझे कोई अच्छा चांस नहीं देखने को मिल रहा। अक्षर ने भी एक बार आउट किया है, बाकियों के आगे बढ़िया खेले हैं, ठीक है। खलील के आगे वैसे स्लो खेले हैं, है ना, और ये स्पिन के तो माहिर हैं, भले ही कुलदीप हो भले ही राशिद हो, दोनों के आगे सही खेले हैं स्पिन। राशिद खान के आगे भी बढ़िया है, तो मैं समझा रहा हूँ क्वालिटी स्पिन खेलना पसंद करते हैं। और मिचेल मार्श सात में ग्यारह, रचिन रविंद्रन के आगे ज्यादा कुछ नंबर्स नहीं है। रहाणे साहब ईशांत शर्मा पे दो बार आउट, कुलदीप पे दो बार आउट। कुलदीप के आगे स्लो खेले हैं, कुलदीप के आगे अगर ऋतुराज बढ़िया खेले हैं तो रहाणे स्लो खेले हैं। खलील के आगे भी एक बार आउट, अक्षर के आगे भी एक बार आउट। ये खलील ना बहुत अंडररेटेड प्लेयर है, इंडिया के लिए भी खेल चुका है, मालूम है आपको। और खलील गायकवाड़ के सामने भी काफी ज्यादा उनको टिका के रखे हैं, बाईस में पंद्रह रन करने दिए गायकवाड़ जैसे प्लेयर को। डेरियल मिचेल एक बार अक्षर के आगे आउट, वैसे ये स्पिन के बढ़िया खिलाड़ी हैं। कुलदीप के आगे टी ट्वेंटी में स्लो दिख रहे हैं आपको, वनडे में यहाँ स्लो दिख रहे हैं, लेकिन रियलिटी पता है क्या है, वनडे में भी एक बार आउट हुए हैं। रियलिटी पता है क्या है, लेकिन इस बार का India versus New Zealand world cup match देख लो, इन्होंने कुलदीप को ही आई थिंक विकेट दी थी अपनी, इफ आई एम राइट शायद ये वही वनडे की विकेट है, बट ये खेले बहुत बढ़िया थे, कुलदीप को छक्के भी लगाए थे इन्होंने batting out of the crease करके आगे बढ़ बढ़ के। तो ये स्पिन के माहिर खिलाड़ी हैं, ठीक है, स्पिन बढ़िया खेलते हैं। चार में छह रन इन्होंने खलील के आगे लगाए हैं। अब हम बढ़ते हैं बाकी के प्लेयर्स के ऊपर। शिवम दुबे मिचेल मार्श पे दो बार आउट, और ये काम हो सकता है क्या? देखो भाई अगर स्मार्टली सोचो ना तो शिवम दुबे के आते ही स्पिनर्स को ओवर रोकते हैं, कुलदीप आई थिंक डालेंगे, अक्षर का रोक सकते हैं, बाकी खलील ने भी इनको एक बार आउट किया है। अब क्या नॉटजे को ही इनके लिए बचाया जाएगा? एनरिक नोटिया को बचाया जा सकता है इनके लिए आठ में आठ रन, ठीक है। अक्षर को उल्टा आठ में सत्रह ही मारे, आप देख लो। रविंद्र जडेजा ईशांत के आगे दो बार आउट, परेशान रहे हैं। मिचेल मार्श के आगे दो बार, अक्षर के आगे एक बार। झाई रिचर्डसन खेलने के चांस कम है, बट वनडे में दो बार आउट हुए तो मैंने लिख दिया, चांसेस कम है। झाई प्रैक्टिस जरूर कर रहे हैं, बट न्यूज यही थी पहले चार पांच में मिस करेंगे, प्लस जगह भी नहीं बन रही। कुलदीप ने धोनी के आगे भाई देखोगे अगर दो बार विकेट लिए, ईशांत ने एक बार, नोटिया ने एक बार, मिचेल मार्श ने एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे। मोइन अली खेलने के चांस कम है, बट ये कई बार आउट हुए हैं, एक बार एनरिक नोटिया के आगे टी ट्वेंटी में, एक बार वनडे में। बाकी आप देखो मार्श के आगे दो बार वनडे में, अक्षर और कुलदीप ने भी आउट किया है। मोइन अली सबके आगे आउट हुए हैं, बट खेलने के चांस थोड़े कम ही हैं। चांसेस पता है क्या है? चांसेस ये है कि हम इनको टीम में नहीं लें क्योंकि खेल ही नहीं रहे, तो चलो हम टीम करने ही चलते हैं। तो भाई टीम करने आ गए, विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे सबके फेवरेट ऋषभ पंत, और सबके फेवरेट ऋषभ पंत के साथ सबके फेवरेट एम एस धोनी भी मिलेंगे। लेकिन हम सब जानते हैं फैंटेसी पॉइंट्स के मामले में एम एस धोनी बैटिंग ही नहीं कर रहे हैं, काफी नीचे आ रहे हैं। हम सब देखना चाहते हैं उनको बल्लेबाजी करते, बड़े बालों के साथ सिक्स लगाते हुए, लेकिन अभी वो अपॉर्चुनिटी कम मिल रही है और मैच में चेन्नई फेवरेट है टू विन, पता नहीं उनकी बल्लेबाजी आएगी भी कि नहीं। तो स्मॉल लीग में तो आप ऋषभ पंत को ही लो, ये हर कोई आपको पता है नॉर्मलाइज ही कर रहा है क्योंकि धोनी की बल्लेबाजी ही नहीं आ रही, तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। ट्रिस्टन स्टब्स लास्ट मैच बहुत बढ़िया खेले थे, वैसे भी ये बहुत तगड़ी फॉर्म में रहे हैं, ये इस साल एस ए ट्वेंटी में तगड़ी फॉर्म में रहे हैं, लोगों का ध्यान इन पे नहीं जाएगा। लास्ट मैच में भी यही बोला था, ये अच्छी नॉक खेल के गए थे and he is getting better playing at spin, spin को भी बढ़िया खेल रहे हैं। ट्रिस्टन स्टब्स आपके लिए डिफरेंशियल हो सकते हैं। Abhishek Porel as impact substitute आ रहे हैं, बट काफी नीचे रहते हैं। शाई होप की अभी होप कम हो गई है खेलने की क्योंकि एनरिक नोटिया भी खेल रहे हैं जो पेसर हैं। बाकी कुमार कुशाग्रा है, सात करोड़ में बिके थे, झारखंड के ही हैं, झारखंड के विकेट कीपर हैं। झारखंड के विकेट कीपर आपको पता है आजकल बहुत आएंगे ही, क्योंकि वहां से कोई कामयाब विकेट कीपर निकला है तो उनके रोल मॉडल बन गए हैं। अब कुमार कुशाग्रा को सात करोड़ में लिया गया है, बट देन अगेन इनको मौका नहीं मिल रहा, इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट की लिस्ट में थे। अविनाश राव, ठीक है, या फिर अरवैली अवनीश राव, ऐसा नाम आपको दिखेगा कुछ ऐप्स में, बट इनको भी ध्यान ज्यादा मत देना, वैसे अच्छे प्लेयर हैं, लेफ्टी प्लेयर हैं, बट बहुत लोअर ऑर्डर के प्लेयर हैं, तो स्मॉल लीग में मत ध्यान दो। बल्लेबाजी में देखो शिवम दुबे अलग फॉर्म में चल रहे हैं, अक्षर पटेल अगर आ गए शिवम दुबे लगाएंगे यहाँ पे। कुलदीप यादव फिर भी मेरे को लगता है कि इज अ प्लेयर जो विकेट निकाल सकते हैं, बट शिवम दुबे जिस फॉर्म में चल रहे हैं और जैसे इनको चेन्नई यूटिलाइज कर रही है, मस्ट हैव ही बन जाते हैं। अगर दिल्ली सही सोच रखे तो इनके आगे एनरिक नोटिया को यूज करेंगे अपने मेन एक्सप्रेस पेसर को, क्योंकि बाउंसर से टारगेट करेंगे। शिवम दुबे बाउंसर्स के भी आप देखोगे प्लॉय बना चुके हैं, थर्ड मैन की दिशा में ऐसे फ्लिक करते हैं। अगर थर्ड मैन रख के इनको बाउंसर से एम किया जाए, शिवम दुबे को रोका जा सकता है। लेकिन ये मेरी ऑब्जर्वेशन है, कैप्टन करेंगे कि नहीं वो देखना होगा, क्योंकि अभी तक ये नहीं किया गया इनके आगे, क्योंकि इनका बाउंसर में मैंने देखा दो शॉट है, एक तो मिड विकेट की तरफ, एक थर्ड मैन की तरफ। थर्ड मैन की तरफ आराम से फ्लिक करते हैं, कई बार इनको वहां चौका भी मिल जाता है। तो देखना होगा कि क्या कैप्टन सोच रखते हैं इस मैच में ऋषभ पंत।
मेरे को लगता है वो बहुत इंटेलिजेंट है, सोच से ही रख सकते हैं। But Shivam Dube, David Warner दोनों को बैक करना जरूरी है। डेविड वार्नर ओपनिंग पे आएंगे, शिवम दुबे मिडल में आके अटैकिंग इनिंग्स खेल रहे हैं। Then Daryl Mitchell है, ऋतुराज गायकवाड़ है। गायकवाड़ भी आपके लिए मस्ट हैव बन रहे हैं, जिस तरीके की वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे हैं। और मैं ये कहूंगा कप्तानी के प्रेशर में अपने बेस्ट पे नहीं दिखे, बट ये तक इतने अच्छे प्लेयर है कि चालीस रन की नॉक भी अगर आ रही है हम तब भी कह रहे हैं बेस्ट पे नहीं दिखे। सो वो क्वालिटी दर्शाता है कि अच्छे खासे प्लेयर है, जरूर ट्राई कर सकते हो। डेरियल मिचेल लास्ट पिच पे दो ओवर कर गए, इस पिच पे मेरे को नहीं लगता दो ओवर करेंगे, वो चेन्नई की पिच थी। स्टिल इंपॉर्टेंट है, शिवम दुबे की जगह मिचेल को लेना डिफरेंशियल साबित हो सकता है। अर्ली विकेट जाएंगी तो मिचेल आएंगे, आराम से जाएंगी तो मिचेल नहीं आएंगे, दुबे जी आएंगे, दोनों को भी रख सकते हो। रहाणे वन डाउन पे आ रहे हैं, थोड़े आउट ऑफ फॉर्म लगे, ट्राई कर सकते हो लेकिन दिक्कत नहीं है। समीर रिजवी आते ही चौके छक्के मारने लगे और राशिद जैसे प्लेयर को लगा रहे हैं तो मजा तो आया, बट पॉइंट पोटेंशियल कम हो जाता है, काफी नीचे आ रहे हैं। रिकी भुई अपने घर पे खेलने वाले हैं भाई, इनके वाइजैक में जो मैचेस हैं इनके लिए वो घर ही है, क्योंकि यहाँ पे अपने क्रिकेट बहुत खेले हैं। तो रिकी भुई वन डाउन पे डिफरेंशियल प्लेयर साबित हो सकते हैं। इनका आईपीएल में कोई नॉक अच्छा नहीं आया जिस वजह से मैं नहीं ले रहा, बट अगर आना है तो आज का मैच है जहां आप कर सकते हो। मेरे वर्ड्स क्या थे नारायण की नॉक की बारी, जिसमें वो उन्होंने बेंगलोर की बारी, ओपनिंग पे अच्छा नहीं खेल रहे हैं रिसेंट टाइम में, लेकिन मारना ही है तो चिन्ना स्वामी में मार सकते हैं, वो काम उन्होंने किया चिन्ना स्वामी में। रिकी भुई को भी मारना ही है तो इससे अच्छा स्टेडियम नहीं मिलेगा वाइजैक से उनको। पृथ्वी शॉ को भी टीम खिला नहीं रही, हम सब कमबैक देखना चाहते हैं, खेल नहीं रहे। जेक फ्रेजर मैकगर्क आतिशी प्लेयर है, तेज खेलते हैं, बट अभी टीम मौका नहीं दे रही। यश धुल अभी बेंच पे है, वैसे अंडर नाइनटीन के कैप्टन थे विनिंग टीम के इंडिया की। शेख रशीद और स्वास्तिक चिकारा, शेख रशीद भी दो साल पहले अंडर नाइनटीन टीम में थे इंडिया की, चेन्नई चेंजेस करता नहीं, नहीं खेलेंगे। स्वास्तिक चिकारा अच्छे प्लेयर हैं, ये जब भी आएगा Swastik Chikara I hope top three में आए, शायद इनको किसी ना किसी दिन वन डाउन मौका मिले। जिस दिन मिला चिकारा मेरी डिफरेंशियल टीम में साबित होगा ही, एटलीस्ट टीम टू में। मैं आ गया हूं ऑलराउंडर्स पे। रचित रविंद्र जिस हिसाब से बल्लेबाजी कर रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। खलील इनको तंग करेंगे, बाउंसर्स डालेंगे, but I am backing Rachin Ravindra क्योंकि इंटेंट है और पावर प्ले में इंटेंट काफी जरूरी होता है। साथ में कुछ ओवर कर सकते हैं, अभी तक दोनों मैचेस में इनको चेन्नई ने बॉलिंग नहीं करवाई है। अक्षर पटेल और ना इतने सारे लेफ्ट आर्म यहाँ पे लेफ्ट हैंडेड प्लेयर्स है, डेविड वार्नर, ऋषभ पंत, पता नहीं ओवर मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा, बट फिर भी रविंद्रन काफी अच्छा खेल रहे हैं तो मैं रविंद्रा को लेके गया हूं। अक्षर पटेल बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, बहुत क्रूशल ऑलराउंडर बन चुके हैं। दिल्ली की टीम की बल्लेबाजी डेप्थ नहीं है मिडिल ऑर्डर में, जिस वजह से अक्षर पे काफी ज्यादा बल्लेबाजी से भी भरोसा हो रहा है। सो अक्षर आपके लिए क्रूशल प्लेयर बनते हैं, दिल्ली के मैचेस में मैं इनको नहीं छोड़ता हूं। मिचेल मार्श, भाई लास्ट मैच में ना इतने बॉलर्स हो गए कि मिचेल मार्श को बॉलिंग ही नहीं मिली। जब इनको बॉलिंग नहीं मिल रही एज बैटर बहुत जरूरी है, बट बॉलिंग भी मिल जाए तो सीवीसी के भी ऑप्शन पूरी पूरी हैं, बट अभी बॉलिंग का श्योरिटी नहीं है। स्टिल मैं मार्श को बैक कर रहा हूं, इंपॉर्टेंट है। रविंद्र जडेजा को भी लेना पड़ेगा भाई, लेफ्ट आर्म स्पिन करते हैं, बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं, फोर से फाइव डाउन आ जाएंगे डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, कभी समीर रिजवी ऊपर आएंगे, कभी जडेजा, जिस हिसाब से सिचुएशन चल रही है उसके हिसाब से। बट जडेजा भी आपके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इनको भी लेके चलो। सुमित कुमार कुछ बॉलिंग करते हैं, कुछ बल्लेबाजी, लेकिन ज्यादा यूटिलाइजेशन मिल नहीं रहा। आजकल ना इंपैक्ट प्लेयर रूल ने ऑलराउंडर्स की इंपॉर्टेंस कम कर दी है। ये इंपैक्ट प्लेयर रूल, नया बॉलर आके चार ओवर कर जाता है, ऑलराउंडर से ऊपर बल्लेबाज आ जाता है, वो इंपैक्ट प्लेयर रूल ना ऑलराउंडर्स की कमी नीचे कर चुका, मतलब इंपॉर्टेंस, ये देख के चलना।
सुमित कुमार के बाद मोइन अली, ललित यादव, बहुत अच्छे प्लेयर हैं ललित यादव। और चेन्नई में इतने सारे लेफ्ट हैंडर हैं, अगर देखो दोनों टीम्स में लेफ्ट हैंडर है तो कोई ऑफ स्पिनर अगर खेल रहा है तो आपको ध्यान देना पड़ेगा। ललित के सामने शिवम दुबे जी लेफ्ट हैंडर अगर खेलते हैं तो, वैसे शिवम दुबे ऑफ स्पिनर को भी नहीं छोड़ रहे बट फिर भी लेफ्ट हैंडर है। देन आपके पास रविंद्र जडेजा, रचिन रविंद्रा, ठीक है, इतने सारे लेफ्ट हैंडर्स होने की वजह से माइट भी कि ललित यादव को शायद दिल्ली मौका दे दे, ठीक है, और देगी किसकी जगह फिर उस केस में सुमित कुमार की जगह। देन सेंटनर है, ठाकुर है, ठाकुर बहुत बढ़िया प्लेयर है, इनको मौका नहीं मिल रहा है, इतने अच्छे प्लेयर हैं। सेंटनर लेफ्ट आर्म स्पिन करते हैं, अजय मंडल और निशांत सिंधु नहीं खेल रहे। निशांत सिंधु शायद किसी और टीम में होते हैं पक्का खेलते हैं, वो बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, डोमेस्टिकली करके आ रहा है, सेम रोल जडेजा जैसा उनका। अब जडेजा टीम में है चेन्नई की, इसलिए निशांत सिंधु उनके बैकअप है। कभी जडेजा इंजर्ड हो गए तो डायरेक्ट टीम में आ जाएंगे, वो देख लेना, तब आप याद करोगे कभी जडेजा इंजर्ड हो जाए ना तो सिद्धू जी सीधा टीम में आएंगे, निशांत सिंधु। अब यहां पे हम बॉलिंग पे आ गए, देखो चेन्नई के बॉलर दोनों मुस्तफिजुर और इनके डेथ बॉलर होने वाले हैं साथ में पथिराना। मेरे ये दो पहली चॉइसेस हैं भाई। चेन्नई का मैच फेवरेट है विन करने को, पथिराना का लास्ट ईयर भी रहता था, डेथ में आते थे, कई बार विकेट नहीं मिलता था, लेकिन फिर भी मेरे लिए दोनों सबसे जरूरी है, मैं दोनों को लेकर चल रहा हूं। अब इस वेन्यू पे पेसर्स और स्पिन में दोनों में मैं कहूंगा पेसर्स को ही ज्यादा फायदा देना चाहिए। कुलदीप की जगह आप एनरिक नोटिया को रख रहे हो या आप कुलदीप के साथ जाना चाह रहे हो, वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चॉइस है, वो देखना भी पड़ेगा कि क्या करना चाहिए, क्योंकि शिवम दुबे आउट हो सकते हैं कुलदीप पे, हालांकि वो स्पिन बहुत बढ़िया खेल रहे हैं, हम सब जानते हैं। Kuldeep is a differential spinner, मतलब डिफरेंशियल क्या, वो ऑर्डिनरी स्पिनर नहीं है, चाइना मैन है, बहुत बढ़िया बॉलर है, तो उनको ट्राई कर सकते हो। दीपक चाहर अगर आप ऑल आउट चाहते हो चेन्नई के लिए जाना, बिकॉज चेन्नई फर्म फेवरेट है to win the match. Khaleel Ahmed left arm fast करे, तुषार देश पांडे भाई सबको पिटाई करने जाते हो चेन्नई की टीम में, आप कहते हो पथिराना रहमान को खेलना मुश्किल, आप कहते हो जडेजा आ जाएंगे दिक्कत है, तो आप तुषार के आगे मारने जाते हो, तुषार विकेट ले जाते हैं। और इनका फॉर्म भी बहुत तगड़ा है, पिछले मैच में भी बढ़िया बॉलिंग करी। मैं एनरिक नोटिया के लिए जाऊंगा, बट इसलिए क्योंकि ये डेथ में भी आया, अठारह बीसवां ओवर किया। मुकेश भी आपके डेथ में एक ओवर डालते हैं, स्टार्ट में इन्होंने जायसवाल को बोल्ड किया था, तीक्षणा को भी खिला नहीं रहे, जाय रिचर्डसन अभी नहीं खेल पाएंगे, इंजरी से जूझ रहे हैं, वैसे प्लेयर अच्छे हैं। मुकेश चौधरी भी अभी इंजर्ड चल रहे हैं, वैसे लेफ्ट आर्म फास्ट है। Prashant Solanki leg spinner, Praveen Dubey leg spinner, Hangargekar pacer हैं, रशिक सलाम पेसर हैं, सिमरनजीत सिंह और यहाँ पे विकी ओटसवाल लेफ्ट आर्म स्पिनर है, Simranjeet Singh pacer, Vicky Ostwal left arm spinner. तो बस समझाना मेरी ड्यूटी थी, मैंने वो सबके बारे में बता दिया। मेरी टीम में आ गए एनरिक नोटिया, ये मेरी टीम बन गई है। शिवम दुबे की जगह यार मेरे को ना थोड़ी चुल मच रही है, डेरियल मिचेल ले जाएं, दुबे जी की जगह डेरियल मिचेल को ले सकते हैं हम, ठीक है। लेकिन उस केस में फिर हमें कुलदीप यादव को डालना पड़ेगा, फिर उस केस में हमें कुलदीप यादव को भी डालना पड़ेगा। फिलहाल मेरी ये टीम है। अब इसमें सीवीसी के जो विकल्प हैं, जिस हिसाब से गायकवाड़ वार्नर हैं, ये दोनों बल्लेबाज अच्छे ऑप्शंस हैं आपके लिए, क्योंकि ये रिलायबल बैटर्स हैं, ये लंबी इनिंग खेलने वाले प्लेयर हैं, ये इजीली आउट ना होने वाले प्लेयर हैं। बट ऑलराउंडर्स में रचिन, अक्षर, मार्श, ये अच्छे ऑप्शंस हैं, ठीक है। क्योंकि यार टीम जो है मुझे ऐसी दिख रही है, मार्श को उतनी बॉलिंग मिल नहीं रही, बट फिर भी इंपॉर्टेंस दिख रही है। मैं आज कैप्टन जा रहा हूं मिचेल मार्श के साथ। आई एम होपिंग कि ये दो ओवर भी कर जाए। अब कोई जरूरी नहीं है, अगर शिवम दुबे टिकते हैं क्रीज पे जिनको हमने रखा है तो मार्श के ओवर बन सकते हैं, क्योंकि अक्सर को शायद रोक लिया जाए शिवम दुबे के आगे। बट ये अब दिल्ली की टीम के मैनेजमेंट के ऊपर है, ऋषभ पंत के ऊपर है, कप्तान के ऊपर।
वाइस कैप्टनसी के रचिन ऑप्शन है, आप किसी प्रॉपर बल्लेबाज साथ जाना चाहते हो, वार्नर या गायकवाड़, वो भी कर सकते हो। मैं रविंद्रा के साथ गया हूं, रचिन रविंद्रन मेरे वीसी है, कैप्टनसी मेरी मार्श है। उम्मीद करता हूं मेरी टीम आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी नहीं लगी तो क्या हो गया, चेंज कर लो यार, आपके पास तो फुल मौका है। ऑलवेज टीम को सजेशन की तरह देखो, किसी पे कुछ निर्भर होने की जरूरत नहीं है, सीखो और अपने पे भरोसा करके जहां लगता है ना एक चेंज मैं कर लेता हूं यार, ये चेंज मुझे अच्छा लग रहा है, आज मेरा मन है गायकवाड़ कैप्टनसी, भाई अपने दिल की सुनोगे हमेशा बढ़िया करोगे। एटलीस्ट किसी को बोलना नहीं पड़ेगा यार आपकी टीम देख के हार गया, वो काम अच्छा नहीं लगता यार, खुद से करो, बढ़िया करो। चलिए अगली वीडियो में मिलने आऊंगा, तब तक के लिए ध्यान रखिए। कल मुंबई राजस्थान के मैच में दोबारा मिलेंगे।